नमस्कार दोस्तों, ईस्टर्न रेलवे का हमने जो पेपर सोल्व किया था आईपीओ का, आधा पेपर हम सोल्व कर चुके थे पचास क्वेश्चन। जिन्होंने नहीं देखा है वो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा उसका लिंक, वो आप देख सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि आपको पहला पार्ट पसंद आया होगा। आज हम सेकंड पार्ट कर रहे हैं जो बाकी क्वेश्चन है इस पेपर में, ताकि आपके एग्जाम की अच्छी तैयारी हो जाए, क्वेश्चन पेपर में सॉल्व कर दूँ। तो स्टार्ट करते हैं 51 लेकिन पहले मैं किसी ने कमेंट किया था, एक क्वेश्चन है 28 जिसमें मैंने बताया था when bias is attributed to IO IO has to मतलब आईओ के ऊपर इंक्वायरी ऑफिसर के ऊपर अगर एलिगेशन लगाया बायस होने का चार्ज ऑफिसर ने, तो मैंने उस वक्त बताया था कि क्या करना है, तो उसमें ऑप्शन मैंने दिया था stop inquiry and seek advice from DA. तो मुझे किसी ने बताया था, अच्छा बताया, सही बताया कि सर इसमें तो रिवीजन अथॉरिटी को मामला पुटअप होता है, और उन्होंने मास्टर सर्कुलर 67 का जिक्र किया था, उसमें लिखा भी है थर्टीन नंबर के पैरा में कि जो मामला डील किया जाएगा तो उस तरह का कोई भी कंप्लेंट आएगी तो उसको रिवीजन अथॉरिटी ही डिस्पोज ऑफ करेंगे। तो बात सही है, लेकिन मैं आपको बता दूँ एक तो पहले कि इसमें ऑप्शन जो दिया है हमको उसको चूज करना पड़ेगा। तो ऑप्शन में ऐसा कुछ है नहीं कि रिवीजन अथॉरिटी को पुटअप करना है। इसमें जो लिखा है वो डीए की बात की है। तो सबसे पहले बता दूँ रूल की कोई भी इंक्वायरी ऑफिसर के पास कंप्लेंट आएगी बायस की, सीओ जो है वो आइदर जो है वो इंक्वायरी ऑफिसर कंप्लेंट करेगा, डिसिप्लिन अथॉरिटी करेगा, रिवीजन अथॉरिटी को कोई कंप्लेंट नहीं करेगा। और आईओ के पास जब कंप्लेंट आएगी तो चूँकि इंक्वायरी ऑफिसर को नॉमिनेट जो किया वो डीए ने किया है, तो ऑब्वियसली इंक्वायरी ऑफिसर का काम ये रहेगा कि वो जो भी कंप्लेंट आई है वो डिसिप्लिन अथॉरिटी को मामला फॉरवर्ड करे और उसके बाद वेट करे फर्दर ऑर्डर्स के लिए क्या है, उसको कंटिन्यू किया जाता है कि नहीं किया जाता है। तो मेरे ख्याल से आईओ का काम यही है कि वो इंक्वायरी रोक दे और डीए के रिपोर्ट करे। फिर ये काम फिर प्रशासन का है, एडमिनिस्ट्रेशन का जो डील होता है डिवीजन में कि वो आगे क्या करते हैं। तो जहाँ तक मेरा जो मामला मानना है कि नॉर्मली जो केस है वो डिसिप्लिन अथॉरिटी को ही पुटअप किए जाते हैं, क्या करना है आगे। और नॉर्मली डिसिप्लिन अथॉरिटी जो है नेचुरल जस्टिस को देखते हुए इंक्वायरी ऑफिसर जनरल चेंज कर देते हैं। तो मेरा ये पर्सनल व्यू बता दूँ आपको, रूल में लिखा हुआ है रिवीजन अथॉरिटी को पुटअप करने का, लेकिन नॉर्मली डिसिप्लिन अथॉरिटी पुटअप किया जाता है और रिवीजन अथॉरिटी को क्यों नहीं पुटअप किया जाता उसके बारे में मेरा जो लॉजिक है कि revision authority generally discipline authority division में जो होती है वो जे ग्रेड मान सकते हैं। तो जे ग्रेड के बाद रिवीजन अथॉरिटी जो होगी, रूल में कहा गया है कि अंडर रूल 25 रिवीजन अथॉरिटी डील करेगा। अंडर रूल 25 में दो तरह की रिवीजन अथॉरिटी होती है, एक तो जो एक्चुअल रिवीजन अथॉरिटी है या फिर दूसरा डीआरएम भी रिवीजन अथॉरिटी का काम कर सकते हैं। तो चूँकि अगर branch officer J grade officer है अगर उसका, तो रिवीजन अथॉरिटी या तो हेडक्वार्टर चले जाएगा या फिर डीआरएम से करवाना पड़ेगा। बार बार डीआरएम से करवाना जनरली लोग अवॉइड करते हैं। तो मेरा ये मानना है कि अगर डीए डिसिप्लिन अथॉरिटी जो है हमारे, वो अगर इंक्वायरी ऑफिसर चेंज कर देते हैं नेचुरल जस्टिस को देखते हुए, तो मेरे ख्याल से ज़रूरत नहीं है, इसमें कोई वायलेशन है नहीं, क्योंकि चार्ज ऑफिसर चाह रहा था चेंज करना, कर दिया है, तो इसमें कोई बड़ा इशू नहीं है। लेकिन हाँ, अगर डिसिप्लिनरी अथॉरिटी चेंज नहीं करता है, स्टैंड गुड करता है, तो फिर इनवेरिएबली भी matter should be referred to revision authority, otherwise your disciplinary authority case will be null and void. अगर कोर्ट में गया, अगर disciplinary authority sorry inquiry authority जो है डिसिप्लिनरी अथॉरिटी चेंज नहीं किया है, तो फिर मामला जो है अगर बंदा कोर्ट में जाता है तो कोर्ट में केस पिट जाएगा। तो डिसिप्लिनरी अथॉरिटी की ड्यूटी बनती है कि अगर उसके पास बायस का एलिगेशन आता है तो उसको चेंज कर दे, नहीं तो फिर मामला रिवीजन अथॉरिटी को पुटअप किया जाएगा। फिर रिवीजन अथॉरिटी जो भी फाइनल डिसीजन देगी, रिवीजन अथॉरिटी में भी चूँकि हेडक्वार्टर भेजना पॉसिबल नहीं है, तो मेरे ख्याल से अंडर रूल 25 डीआरएम भी कर सकते हैं, उसके अंदर डीआरएम से कराना चाहिए। ये मेरा व्यू है। मैंने जस्ट उनका ये बात चली थी तो मैं बता दूं आपको कि आ, इस इसके अंदर जो हमारा ऑप्शन है वो यही है, इंक्वायरी ऑफिसर की वो जो है इंक्वायरी को रोक दे और डीए को मामला पुटअप करे। ये हमारा क्वेश्चन नंबर 28 था। अब हम इसके आगे जो हम 51 क्वेश्चन हम करेंगे जो हमने किया था। 51 क्वेश्चन में लिखा हुआ है, ये भी अच्छा क्वेश्चन है एमएससीबी की कंसर्न में कि regarding APR consideration for MSEB as per relevant RB which is which of the following is incorrect, कि एमएससीबी कनेक्शन में कौन सा आरबी जो है इसमें जो बातें कही हैं वो गलत लिखी हुई है। तो पहला क्वेश्चन बताया, पहला ए बताया कि for MSEB due on or after 25/7/16 prescribe benchmark would be very good. जैसा कि आपको नियम बता हुआ है कि एमएससीबी में पहले गुड हुआ करता था, फिर नया जब पॉलिसी आया उसके बाद ये नियम आ गया है कि 25/7/2016, ये डेट को याद रखिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट डेट है। किसी भी एग्जाम में आगे फर्दर जितने भी एग्जाम होंगे इसमें क्वेश्चन पूछा जाता है, जा सकता है कि एमएससीबी पर्पस में एपीआर के लिए जो गुड जो बेंचमार्क वेरी गुड था किस तारीख से लागू होता है। ये बहुत कॉमन अच्छा क्वेश्चन है, तो ये डेट आप याद रखिए 25/7/2016। और फिर रेलवे बोर्ड उसके बाद कई एमएससीबी केस में ड्यू टू गुड कईयों के एमएससीबी जो है वो अनसुटेबल कर दिए, तो फिर लोगों ने या यूनियन ने जो मांग रखी है बोर्ड में, तो उसके अंदर फिर बोर्ड ने नया रूल निकाला, रिवाइज किया, इसमें थोड़ा सा पार्शियल मॉडिफिकेशन किया है कि ठीक है 25/7/16 के बाद तो वेरी गुड ही रहेगा, लेकिन 25/7/16 के पहले जो गुड सीआर है जिनके और जिनका ड्यू होता है 25/7/16 के बाद, पहले होता है उसके लिए मेगा जरूर लगना नहीं चाहिए, लेकिन अगर उसके बाद लागू होता है, उसके बाद के लिए ड्यू होता है 25/7 के बाद, तो वहाँ गुड को वेरी गुड माना जाएगा। इस तरह का रेलवे बोर्ड ने दूसरा सर्कुलर निकाला, तो ये भी सही है। तीसरा जो था सेवेंटी एट बाई एटीन में अपॉर्चुनिटी दी थी जब निकाला था नियम, उसमें कहा था 90 डेज का टाइम है, तो इसमें मेरे हिसाब से इसमें तीनों सही हैं, तो इसमें कोई गलत नहीं है। जो पूछा था कौन सा गलत है, तो ये none of none of the these इसमें डी ऑप्शन आएगा आपको।
अगला क्वेश्चन है 52 which of the following is not covered by exemption to five years rule for inter railway on request transfer. On request transfer के जो नियम है, जैसा कि आपको मालूम होगा कि मिनिमम पाँच साल की सर्विस होनी जरूरी है। कोई भी कर्मचारी जो है, बंदा जो आरआरबी से आता है या Appointment होता है, इवन compassionate Appointment, किसी तरह का Appointment अगर होता है रेलवे में, तो उसको पाँच साल की सर्विस करना पड़ेगी, उसके बाद ही वो इंटर रेलवे के लिए अप्लाई कर सकता है, उससे पहले नहीं कर सकता है। और अभी रिसेंटली दस साल रेलवे बोर्ड ने निकाल दिया है। हालाँकि इसमें एक क्लॉज डाल दिया है कि जीएम डिसाइड करेंगे हेडक्वार्टर पे in consultation with other unions कि किस किस कैटेगरी को दस साल करना है। बाकी नॉर्मली अभी पाँच साल चल रहा है, तो उस पाँच साल के लिए कुछ एग्जाम्पशन दिए हैं बोर्ड ने। और क्या क्या एग्जाम्पशन जो होते हैं कि जो म्यूचुअल ट्रांसफर में ऑब्वियसली दो एक बंदा आ रहा है जा रहा है तो वहाँ लगेगा ही नहीं हो। स्पाउस नॉन ट्रांसफर में भी बोला कि पाँच साल की कंडीशन फुलफिल करने की जरूरत नहीं है। फिजिकल हैंडीकेप जो एम्प्लॉय हैं या फिर केयर है, care givers to disable child हैं, वो विडो जो Appointment होती है सीजीएस में, दो केसेस सीजीएम में वार्ड भी हो सकता है और विडो भी होती है, तो सिर्फ विडो के मामले ही एग्जाम्पशन है, वार्ड में नहीं है। उसको पाँच साल के बाद ही मौका मिलेगा इंटरव्यू में। ये सभी केसेस में टोटल पाँच केस हैं, तो इन सभी केसेस में मिनिमम पाँच साल की सर्विस फुलफिल करने की जरूरत नहीं है, तो इसमें भी नन ऑफ दिस आएगा। अगला 53 है the functions of railway rates tribunal including the following, कि रेलवे रेट्स जो ट्रिब्यूनल है उसकी फंक्शंस क्या हैं बताया इसमें कि ये फंक्शन है, निम्नलिखित फंक्शंस है। पहला है look into complaints lodged by commercial bodies and trade association against the railway administration for showing undue and unreasonable preference in favor of any particular person. कि कोई भी जो पार्टी है वो कंप्लेंट लॉन्च करती है कमर्शियल बॉडीज और ट्रेड एसोसिएशन, मतलब कमर्शियल बॉडीज और ट्रेड एसोसिएशन जो है किसी रेलवे एडमिनिस्ट्रेशन के खिलाफ कंप्लेंट लॉन्च करती है आर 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 टी में रिगार्डिंग किसी को, किसी कर्मचारी के पर्सनल पर्टिकुलर कोई कर्मचारी है या कोई फर्म है जो भी, उसके खिलाफ अनड्यू अनरीजनेबल प्रेफरेंस अगर दिया जा रहा है तो कंप्लेंट लॉन्च करती है, ऐसे मामले को डील करना है। साथ ही बी बोलता है कि giving advice to general manager in respect in regard to cases of dismissal, removal और compulsory retirement from service of Group C staff in connection with exercise of reasonable power of AGM where such cases are referred to RRT for giving advice. तो मैं अपना बता दूँ आपको, पहला तो कंप्लेंट वाला मामला था, दूसरे में बता दूँ मैंने आपको जो मैं डीआर का एक लेक्चर मैंने लिया हुआ वीडियो मेरा अवेलेबल है इसके अंदर, इसमें बताया गया था कि रूल 24 जो है special provision to group C में ये कहा गया था कि अगर अपील डिस्पोज हो जाता है और अपील किसी भी कर्मचारी को रिमूव, डिसमिसल और कंपलसरी रिटायरमेंट की पेनल्टी दी है और अपील में भी स्टैंड गुड रखा जाता है, तो उस कर्मचारी के पास एक प्रोविजन होता है special provision under rule 24, 24 rule में, कि वो डायरेक्ट रिवीजन अथॉरिटी को ना करके सेकंड अपील एक प्रोविजन है जिसमें वो जीएम को कर सकता है। और साथ में एक प्रोविजन और था कि जीएम को भी वो रिक्वेस्ट कर सकता है कि मेरा मामला जो है आरआरटी को भेजा जाए कि मेरा आरटी ही इसमें डिसीजन ले इसमें, और जीएम जो है फिर उस मामले को आरआरटी को रेफर करते थे, एडवाइस दी जाती थी, और आरआरटी जो भी रिकमेंडेशन देते थे उसके ऊपर फिर जीएम अपना ऑब्वियसली कोई भी अथॉरिटी अंडर डीआर वो सलाह लेता है, लेकिन एप्लीकेशन ऑफ माइंड उसको खुद को करना है तो जीएम सिर्फ सलाह लेगा, उसकी बात मान के करेगा तो वो भी एक वायलेशन हो जाता है। सलाह लेना अच्छी बात है, लेकिन डीआर के अंदर कोई भी डिसिप्लिन अथॉरिटी, अपील अथॉरिटी और रिवीजन अथॉरिटी को he has to apply his own mind, उसको लिखना ही पड़ेगा कि भाई मैं इस पे गया हूँ, मैं उसे एग्री करता हूँ करके वर्डिंग। तो ये दो ड्यूटी हुआ करती थी इसमें, लेकिन इसमें एक 53 में एक रूल मैं बता दूँ आपको, जो पहले जो रूल था हमारा, ये लेटर रेलवे बोर्ड ने निकाल दिया बाद में 16/3/2020, referring the cases to RT for advice under rule 24(2), मतलब जो हम आरआरटी को रेफर करता था जीएम के मामले में, वो अंडर रूल 24(2 था रेलवे सर्विस डीआर रूल। इसमें अब बोर्ड ने बोला है कि अभी रिसेंटली 2020 के बाद कुछ अमेंड हुआ है हमारा फाइनेंस एक्ट चैप्टर जो था, उसके तहत ये जो मामला सारे मैटर्स जो हैं वो आरआरसी को रेफर हो गए हैं, जो इस तरह के मामले तो सॉरी आरसीटी को रेफर हो गए, आरआरसी नहीं आरसीटी को रेफर हो गए हैं। और उसमें अभी जो डिसिप्लिन अथॉरिटी डीआर रूल के कनेक्शन में कोई भी बात नहीं कही है। तो अब ये जो मामला है आपका, अभी जो लेटेस्ट इसमें इंस्ट्रक्शन है वो ये है कि accordingly the railway may dispose of all the pending cases at level of general manager as provided in rule 24(2 of Railway Service Discipline and Appeal Rule 96 without any reference to RRT which has since exist, ceased to exist. यानी 2020 में रेलवे बोर्ड ने लेटर निकाल दिया है और इसके साथ बता दिया है कि आरआरटी की जो ड्यूटीज हुआ करती थी वो मैक्सिमम काम जो है वो आरसीटी को शिफ्ट कर दिया है और उसमें डीआर रूल डील करने के संबंध में कोई भी आदेश या जानकारी नहीं दी है। अतः अब मामले जो है डीआर के जो भी मामले हैं वो आरआरटी को नहीं भेजे जाएंगे। ये एक लेटेस्ट अपडेट है। ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है एग्जाम में कि आरआरटी को भेजना है तो आप कहीं इसको, अगर ये रूल आपको नहीं मालूम है तो ऑब्वियसली आप गलत डिसीजन लेंगे। तो मैंने कहा आपको बता दूं, सही नियम जानकारी होना जरूरी है। तो अब आरआरटी को नहीं भेजे जाएंगे। तो अब हम क्वेश्चन पे आते हैं। तो हमारा जो क्वेश्चन था उस जमाने में जब क्वेश्चन शायद बना होगा तब आ, क्या नियम था मुझे मालूम नहीं, लेकिन अब हमारा आंसर इसमें हो जाएगा आ, आ, ए नहीं होगा इसमें, अभी सॉरी मैंने सी गलत लगा दिया इसमें, अभी डी इसमें हो जाएगा हमारा आंसर। अब हमारा डी सही आंसर हो जाएगा इसमें, नन ऑफ दिस, दोनों भी कोई ड्यूटी नहीं होगा इसमें, तो ये हमारा अभी डी आंसर सही हो जाएगा, ठीक है ना। हम आगे चलते हैं। Shatabdi Express was introduce to commemorate hundred anniversary of which leader. ये सबको मालूम होना चाहिए मेरे ख्याल से जीके का कि शताब्दी ट्रेन जो चालू की थी वो जवाहरलाल नेहरू की जो सौ साल पूरा होने की खुशी में स्टार्ट की थी, उनको सेलिब्रेट करने के लिए की थी। तो ये हमारा इसमें आंसर होगा जवाहरलाल नेहरू।
अगला क्वेश्चन है हमारा when and between which station was the first Rajdhani Express run पहला कौन सा कब चली थी ये? तो ये इसका आंसर है फ़र्स्ट मार्च 1969 हालाँकि नेट पे मैंने सर्च किया तो उसमें दिल्ली, न्यू दिल्ली टू हावड़ा लिखा होता है लेकिन इसमें हावड़ा टू दिल्ली इसको हम टिक कर लेते हैं। Which is the longest railway bridge in India ये हमारा बोगीबील है, अभी लेटेस्ट शायद है ये, इससे पहले वेम्ब वेम्बनाड था तो अभी इससे ये लेटेस्ट शायद अभी ये आ गया हमारा Bogibeel. Durant first Duronto Express was run between पहला दुरंतो कब कहाँ से कहाँ तक चला था? ये Sealdah to New Delhi answer B इसमें सही आएगा आपका। What is the percentage of LDC quota for promotion of junior clerk to senior clerk ये बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा मेरे ख्याल से। मेरा मानना है कि एपीओ के एग्जाम में स्पेशली मिनिस्टर स्टाफ और वेलफेयर इंस्पेक्टर का पूछना चाहिए क्वेश्चन पूछना जनरल नहीं जाता, ये मुझे अच्छा लगा क्वेश्चन। मैं जरा बता दूँ आपको इसमें जरा सा कि हमारा जो जूनियर क्लर्क का जो रिक्रूटमेंट होता है इनिशियल लेवल पे सबसे पहले, उसमें thirty three sixteen by two three quota है, thirty three one by three quota है हमारा ranker, sixteen two by three होता है एलडीसी और फिफ्टी परसेंट डायरेक्ट रिक्रूटमेंट कोटा है। ये आपको मालूम होना चाहिए जूनियर क्लर्क में। सीनियर क्लर्क में जो है आ, पहले के ज़माने में बता दूँ, ये रूल नया अभी आया हमारा। इससे पहले thirty three one by three जो होता था वो आरआरबी करता था और बाकी जो मामला था remaining part sixteen two by three वो प्रमोशन होता था। थर्टीन वन बाई थ्री में भी thirty sorry thirty three one by three में भी जो आरआरबी को होता था उसमें ट्वेंटी परसेंट जो है डीआर कोटा था और one thirteen one by three जो था परसेंटेज वो रेलवे एम्प्लॉइज को अप्लाई करते थे। तो अब उसको थर्टीन वन बाई थ्री को रेलवे बोर्ड ने बोला कि नहीं आरआरबी से नहीं भरेंगे, हम इसको एलडीसी से भरेंगे। तो अब ये जो है अभी एलडीसी जैसे हमारे ओएस में एलडीसी होती है, ओएस में एलडीसी ट्वेंटी परसेंट होती है, ये जो है थर्टीन वन बाई थ्री में एलडीसी का प्रोविजन किया हुआ है। तो ये हमारा सीनियर क्लर्क का परसेंटेज है। ओएस के अंदर हमारा जो है ट्वेंटी परसेंट जो है एलडीसी है, आरआरबी नहीं बता दूँ कहीं वो गलत फहमी है कि अभी भी आरआरबी चल रहा है। ट्वेंटी परसेंट जो है एलडीसी है और बाकी एटी परसेंट जो है ओएस में प्रमोशनल कोटा है और चीफ ओएस जो हमारे छियालीस सौ में हंड्रेड परसेंट प्रमोशनल कोटा है। जहाँ तक वेलफेयर इंस्पेक्टर की बात होती है, वेलफेयर इंस्पेक्टर में जो हमारा पंद्रह परसेंट आरआरबी कोटा है बयालीस सौ में, थर्टी फाइव परसेंट जो है हमारा एक्स कैडर या सॉरी जनरल सिलेक्शन है, जो अलग अलग डिपार्टमेंट से जो आते हैं वो वहाँ से आते हैं thirty five percent. Fifty percent जो है वो भी हमारा एल डी सी सिलेक्शन होता है, जनरल सिलेक्शन, जिसमें सिर्फ मिनिस्ट्रियल स्टाफ के ही पर्सनल डिपार्टमेंट के लोग ही बैठते हैं। तो इस तरह के क्वेश्चन मेरे ख्याल से डालना चाहिए कि पर्सनल डिपार्टमेंट की कम से कम हमको एबीसी मालूम हो, जितने पर्सनल डिपार्टमेंट लोग आते हैं। तो ये क्वेश्चन अच्छा क्वेश्चन है ये। अगला क्वेश्चन है fifty nine, what is the quantum of reservation for person and benchmark with disability in direct recruitment quota. PWD जो कैंडिडेट्स हैं उनके लिए कितना है परसेंटेज अभी सबको मालूम होगा, पहले तीन हुआ करता था, अभी चार हो गया लेटेस्ट, इसमें बी आंसर है।
Out of pocket allowance for sports person and official of participation in sports sporting event at international level has been discontinued. ये मैं आपको ऑलरेडी Allowances का मैंने वीडियो बनाया था, उसमें बता चुका हूँ कि आउट ऑफ पॉकेट अलाउंस जो है बंद कर दिया है। मैक्सिमम जो अलाउंस है वो एक जुलाई सत्रह से बंद हुए हैं, तो ये भी एक जुलाई सत्रह से ही बंद हुआ है, तो याद रख लीजिए डेट एक जुलाई सत्रह। Mistake committed in stenography skill test for filling up of post of stenographer. Stenographer के अंदर जो मिस्टेक्स होती है, जिसमें कहा गया है फुल मिस्टेक किसको बोलते हैं, उसकी डेफिनेशन है। तो ये दोनों जो पार्ट है ए और B, every omission of a word of figure और every substitution of a word wrong word of figure, ये दोनों के दोनों फुल मिस्टेक्स में काउंट होती हैं स्टेनोग्राफर के अंदर। और यही चीज़ इन्होंने सी के अंदर बताया, A and B are full mistakes, तो ये सही है, सी इसमें सही हो जाएगा। 62 में sumptuary allowance for training establishment has been abolish. जैसे मैंने बताया मैक्सिमम जो Allowances जो है एबॉलिश हुए हैं वो एक सात सत्रह से हुए हैं। मेरे ख्याल से ये क्वेश्चन आएगा तो बहुत ईजी क्वेश्चन हो जाना चाहिए कि मैक्सिमम Allowances जो दिए हैं वो एक सात सत्रह से दिए हैं और जो एबॉलिश भी किए एक सात सत्रह से ही हुए हैं। एक्सिव रिस्क अलाउंस मैंने बताया था वो तीन ग्यारह बीस से बताया था, वो जरा उसको देख लीजिएगा, वो तीन ग्यारह बीस से ही लागू हुआ था, रिवाइज हुआ था मतलब। इसके बाद क्वेश्चन है sixty three, the second central pay commission was constituted in the year. Second central pay commission, अभी हमारा सातवां पे कमीशन आया था, पहला दूसरा तीसरा इस तरह सातवां, ये दूसरा का पूछा है। तो मैं चाहूँगा थोड़ा सा मैं आपको बता दूँ, सिक्सटी थ्री ये हमारे पे कमीशन का मैंने निकाला था। पहला पे कमीशन मैं बता दूँ हमारे को, first pay commission was establish on January forty six and it is it submit its report in May forty seven. पहला जो रिपोर्ट बना था वो आई थी हमारा जब गुलामी में हम थे, आज़ाद नहीं मिली थी जनवरी सोलह में, और आज़ादी से पहले ही फोर्टी सेवन मई में हमारा देश आज़ाद हुआ था पंद्रह अगस्त नाइनटीन फोर्टी सेवन में, तो उससे पहले ही पहला पे कमीशन आ चुका था। इस पर क्वेश्चन बना सकते हैं। तो हमारा जो क्वेश्चन था वो सेकंड पे कमीशन था, वो सेटअप हुआ था अगस्त फिफ्टी सेवन में, ten years after independence and it give its report after two years, दो साल में इसका रिपोर्ट दिया था। तो ये हमारा सेकंड पे कमीशन के बारे में बात की। इसी तरह इसमें बाकी पे कमीशन भी है। थर्ड पे कमीशन नाइनटीन सेवेंटी में आया था, रिपोर्ट दिया था सेवेंटी थ्री। फोर्थ पे कमीशन हमारा एटी थ्री में आया था। फिफ्थ पे कमीशन जो था हमारा नाइन्टी फोर में आया था, लेकिन फंक्शनिंग हुआ था दो मई नाइन्टी फोर। इस तरह के जो है हमारे क्वेश्चंस पे कमीशन के भी अपडेट देख लीजिए क्या क्या डेट में पे कमीशन आए थे। तो हमारा इसमें फिफ्टी सेवन हो जाएगा सेकंड पे कमीशन। सिक्सटी फोर क्वेश्चन में कुछ बताया, the rule number quoted below the refer to book rule chapter of rule book shown one of the preposition. ये मैंने ढूंढा लेकिन मुझे मिला नहीं, मैंने तीनों देखे वेलफेयर डिपार्टमेंट रिगार्डिंग ये पूरा पूरा देखा मैंने, इंडियन रेलवे कोड मैकेनिकल का मुझे नहीं मिला टू टू पैरा, तो इसको मैं अभी फिलहाल नहीं कर रहा हूँ, आगे हम इसको देखेंगे, कभी मिलेगा तो मैं आपको बताऊँगा इसको। सिक्सटी फाइव अच्छा क्वेश्चन बनाया इन्होंने।
आजकल ये लागू जनरली इम्प्लीमेंट तो ज़रूरत है ही नहीं, आजकल तो पढ़े लिखे लोग आ रहे हैं। तो किसी ज़माने में जब रेलवे शुरुआत हुई थी तब मैक्सिमम केसेस में कई ग्रुप डी इलेक्टेड जो लोग हमारे भर्ती होते थे, उसमें डेट ऑफ बर्थ का कैसे लिखा जाए उसके बारे में नियम है ये। इसमें कहा गया है कि candidate the time of his appointment on 5 to 97 in a group D service has stated that his age is 20 years. In the case, he would be what would be the what would be taken as a date of birth? Pick out the correct answer. इसमें क्या गया है, कोई कैंडिडेट है उसका अपॉइंटमेंट जो है पाँच दो नाइन्टी सेवन में ग्रुप डी में आया है और उस दिन वो बताता है उसकी एज मेरी बीस साल है, तो हमको क्या डेट ऑफ बर्थ मानना है। तो इसके लिए पहले हम नियम पे बात कर लें। सिक्सटी फाइव ये हमारा आईआरएम का पैरा है, हमारा I R E C part one para two two five date of birth. इसमें कहा गया है कि when person entering service is unable to give his date of birth but his age, he should be assumed to have completed the age stated age on the date of attestation. For example, if a person enters service on 1st January 80 and he if on that his age was started stated to be 18 years, his date of birth should be taken as 1st January. मतलब कोई कर्मचारी जिस तारीख को बताता है कि मैं इतने साल का हो गया हूँ, उसी तारीख को माना जाएगा कि उसकी एज उतने साल कंप्लीट हुई है, तो उसी डेट को पकड़ लिया जाएगा कि वो वहाँ पे वही डेट ऑफ बर्थ उसकी। तो यहाँ पे अगर कोई कर्मचारी जैसे बोलता है फर्स्ट जनवरी 1980 है, बीस अठारह साल का है, तो फर्स्ट जनवरी 1962 उसका डेट ऑफ बर्थ हो जाएगा। तो इसमें भी हमारा क्वेश्चन जो है ये बोलता है कि फाइव टू नाइन्टी सेवन को बोलता है बीस साल है, तो फाइव टू नाइन्टी सेवन ही इसकी डेट ऑफ बर्थ मान के बीस साल आप पीछे जाएंगे, इसमें सी हो जाएगा, his date of birth would be taken as five two nineteen seventy seven. ये मेरे हिसाब से इसका सी सही है। रूल की जब बात हो रही है तो हम थोड़ा रूल और पकड़, पढ़ लें इसमें थोड़ा डेट ऑफ बर्थ का। तो अगर कोई डेट ऑफ बर्थ बताता है कि आज मेरी अठारह साल बीस साल हो गई है, तो वो डेट आप वहां से आप जाएंगे उतना पीछे आएंगे। लेकिन कोई कर्मचारी बोलता है, कोई कैंडिडेट बोलता है कि when the year and year of month, year and month of birth are known but not exactly date, यानी कोई कर्मचारी बोलता है कि साहब मैं तो 90, अभी जैसे इसमें ऊपर का ही क्वेश्चन था 97 में, सॉरी ऊपर में हमारा क्वेश्चन में देख लूं जरा, हाँ सेवन नाइन्टी सेवन, ठीक है ना। तो कोई बोलता है सर मैं 97 में पैदा हुआ, मुझे मालूम नहीं मैं कौन से महीने में और डेट मुझे मालूम नहीं, सिर्फ ईयर मालूम है। तो ऐसे मामले में अगर बोलता है मैं 97 में पैदा हुआ, तो वो बोलेगा, तो ये माना जाएगा कि वो जो है फर्स्ट जुलाई 97 में पैदा हुआ। डेट आ जाएगी एक जुलाई, महीना आ जाएगा, डेट आ जाएगी एक तारीख, जुलाई हो जाएगी, सॉरी डेट आ जाएगी एक महीना जुलाई और 97, जो 18 साल का जो भी होगा वो मान लेंगे उसको, अठारह साल का मानेंगे। और अठारह साल का नहीं मानेंगे हम, सॉरी मैं बता रहा उसमें डेट और एज तो बताएगा देगा कि मैं कितने साल का सर्विस हूँ, लेकिन वो अगर सिर्फ ईयर बताता है तो हम उसकी डेट ऑफ बर्थ पकड़ेंगे फर्स्ट जुलाई। अगर वो बोलता है कि सर मुझे ईयर और मंथ भी नहीं पता है, ना ईयर पता है ना मंथ पता है, तो ऐसे मामले में ये बता माना जाएगा कि वो उसकी जो है सिक्सटीन ऑफ द मंथ ये माना जाएगा। ये इसमें नियम है। तो मैं जरा बता दूं आपको जरा। What is the maximum amount of LHAP that can be granted in one spell? ये क्वेश्चंस आपको मालूम होना चाहिए कि मैक्सिमम एलएपी कितनी जाती है, वो हमारा छः महीना है। एचएलएपी कितनी जाएगी मैक्सिमम, वो चौबीस महीना। स्टडी लीव एट स्टेज बारह महीने, पूरे एंटायर सर्विस में चौबीस महीना। चाइल्ड केयर लीव तीन सौ सात सौ तीस दिन, मैटरनिटी लीव छः महीना। ये सब आपको याद होना चाहिए कि, कि कोई छुट्टी कितना टाइम मैक्सिमम मिल सकती है। इसमें एल एच का पूछा है तो हमको चौबीस महीना हमको मालूम है। पैटर्निटी लीव पंद्रह दिन, तो ये सब चाइल्ड के लिए मिनिमम पाँच दिन, एक साल में तीन तीन थ्री टाइम्स, ये सब चीज़ें आपको याद होनी चाहिए। <clears throat> सिक्सटी सेवन है, to what extent a railway servant resign in service on thirty one two thousand fifteen may be granted cash equivalent of LAP. कोई भी कर्मचारी जो है, इसमें पूछा गया अगर तीस जनवरी दो हज़ार पंद्रह को रिजाइन कर रहा है तो उसको कितना लीव एनकैशमेंट मिलेगा उसको। ऑप्शन है on resignation he will not leave encashment of leave, ये गलत है। रेजिग्नेशन के अंदर फिफ्टी परसेंट जो लीव आपका क्रेडिट है subject to maximum one twenty one fifty, क्योंकि आप क्रेडिट मैक्सिमम तीन सौ ज़्यादा नहीं कर सकते, तो आपको मैक्सिमम जो इसमें सी बताया हुआ है वो आ, सही हो जाएगा कि कोई भी कर्मचारी जो है अगर रिजाइन करता है रेलवे से तो जनरली लीव और जीआईएस और पीएफ तीन चीज़ ही उसको मिलेगा, रिजाइन में और कुछ नहीं मिलेगा उसको। तो लीव में जो है उसका जो बैलेंस है उसका मैक्सिमम फिफ्टी परसेंट मिलेगा, जो कि subject to one fifty days है, वन फिफ्टी डेज से ज़्यादा नहीं मिलेगा। सिक्सटी एट है, a leave reserve leave reserve staff has been deputed to relieve a staff in higher grade on leave for 40 days outstation, will he get officiating allowance as well as daily allowance? If so, on what basis? तो इसमें जो ऑफिशिएटिंग अलाउंस की बात की सभी ऑप्शन में ए बी सी, तो मैं आपको बता दूं ऑफिशिएटिंग अलाउंस डिसकंटिन्यू कर दिया है, तो अब ऑफिशिएटिंग अलाउंस नहीं मिलेगा। तो मैं सोचता हूँ सब आपके जितने भी ऑप्शन है पढ़ने की जरूरत नहीं, सभी में यही कहा गया है कि केवल ऑफिशिएटिंग अलाउंस मिलेगा, दोनों मिलेगा और ऑफिशियल नॉर्मल रूम मिलेगा। तो ये सब चूंकि ऑफिशियल अलाउंस मिलेगा ही नहीं तो हम इसमें हम बात नहीं करेंगे, तो इसमें नन ऑफ दिस आ जाएगा, डी आ जाएगा।
Question 69, in case of C class gateman classified as EI worker, the basis of calculating overtime under the provision of HOER may be. तो मैंने आपको उस दिन बताया था एचओआर की जो क्लास ली थी कि एवरेजिंग पीरियड या तो एक एक वीक होता है या दो वीक होता है या डेली भी होता है, डेली वीक भी होता है। तो इसमें जो चार दिए हैं हमारे, on one week basis, on daily average basis, on fortnight basis, on two week basis, चार ऑप्शन इसमें जो है वो होते हैं। इसमें आपको शायद मैंने एक चीज़ नहीं बताई थी कि टू वीकली ऑफ बेसिस पे ईआई में हुआ करता था किसी ज़माने में, जो सी क्लास गेटमैन हुआ करते थे या रेस्ट हाउस बैरर होते थे या सैलून अटेंडेंट, तो इन लोगों का जो पहले किसी ज़माने में जो 1961 जब बना था एच ओ आर, तब दो वीकली होता था, लेकिन अभी जो 2005 अमेंड कर दिया है, 2005 में अमेंडमेंट हो, इसमें हमने देखा लास्ट में कि कहीं भी दो वीक का प्रोविजन दिया ही नहीं। एवरेजिंग पीरियड जो है हमारा ईआई में एक वीक होता है, सी और इंटेंसिव में दो वीक होता है। तो इसमें हम लेटेस्ट रूल के हिसाब से चलेंगे तो ए आ जाएगा one week on weekly basis. ये बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा है जिसने भी पूछा है सत्तर नंबर का। मुझे लगता है कि ये शायद बहुत कम लोगों को ये नियम मालूम होगा और आज मुझे मौका मिला है आपको नियम बताने का। वेदर किलोमीटर अलाउंस और allowance in lieu kilometre और daily allowance will be admissible to running staff for his journey to a court at a far off station in connection with a case against him under while under suspension. Suspension. जो कोई रनिंग स्टाफ है, रनिंग स्टाफ है अगर वो अंडर सस्पेंशन में है तो और उसको सस्पेंशन के दौरान कोर्ट जाना पड़ता है जो कि उसके स्टेशन से काफ़ी दूर है, फार फ्रॉम स्टेशन, तो क्या उसको क्या मिलेगा कि उसको किलोमीटर अलाउंस मिलेगा, अलाउंस इन लियो किलोमीटर मिलेगा और डेली अलाउंस मिलेगा? पूछा गया तो उसमें ऑप्शंस है A he will get daily allowance as that of non-running staff under normal rules. No, he will not get any benefit for his journey as he is, he is under suspension and court attendance is also in connection with the own cases. As the journey is not in connection with the running train, he will get allowance in lieu of kilometer and he, he will get kilometer allowance. Kilometers. इसके बारे में थोड़ा सा मैं एक बात बोलूँगा कि ये नियम मैंने मेरे एपीओ बनने से पहले पढ़ा था। एपीओ 2012 में बना तो मैंने शायद इसको 10-11 में पढ़ा था। मुझे ये पढ़ा हुआ था, मुझे याद था, लेकिन मुझे ये आपको बताना था। और मैं, मेरी आदत है आपको, जैसे आप जानते हैं कि मैं ब्लैक एंड व्हाइट में सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट में बात करता हूँ, वर्बली बात करूँगा उस तरह मैं झूठ बोल रहा हूँ, आपको देख सकते हैं। उसको मुझे ढूँढने में मुझे कम से कम आधा से एक घंटा लगा मुझे, क्योंकि और ढूंढना भी इसलिए कि <coughs> आप ट्रेवलिंग अलाउंस में जाएँगे तो one, one six two seven para है हमारा सोलह नंबर का चैप्टर, उसमें साफ मना कर दिया है कि ट्रेवलिंग अलाउंस रूल जो है रनिंग स्टाफ पे लागू नहीं होते, उनके लिए रनिंग अलाउंस रूल है। चैप्टर नाइन आप रनिंग अलाउंस देखेंगे हमारा आईआरएम में, उसमें कहीं भी इनको डेली अलाउंस देने की बात नहीं कही है, तो फिर क्या रनिंग स्टाफ को डेली अलाउंस किसी भी कंडीशन में मिलेगा? क्योंकि हमने पढ़ा हुआ था कि मिलता है तो मैं ढूंढा काफ़ी, चूँकि मेरे को मालूम था मिला, इसलिए फिर लास्ट में मुझे ढूँढने के बाद मिला, वो मैं आपको दे रहा हूँ। मैं नियम क्या है तो मैं आपको बस ये बोलूँगा कि आंसर ढूँढने में काफ़ी टाइम लगता है और आप जल्दीबाजी में आंसर ना ढूंढें और एक एक क्वेश्चन पे मेहनत करनी पड़ती है, तभी हमारा आंसर सही जाएगा। तो ये रेलवे बोर्ड ने एक लेटर निकाला 84 में, तेरह तीन eighty four, recommendation of running allowance committee, admissibility of allowance in lieu kilometre to running staff participating in inquiries, clarify calculation of suspension allowance for running staff under suspension. इसमें ये कहा गया है, हम जो सीधा जो बोर्ड ने डिसाइड किया वो मैं बता देता हूँ आपको। सेकंड नंबर का, the running staff who are not under suspension and who are required to attend departmental inquiries or court law court may be allowed allowance in lieu kilometre. यानी जो नॉर्मल रनिंग स्टाफ है, अगर उनको जाना पड़ा डीआर इंक्वायरी में कोर्ट में, तो फिर उनको एएल के दिया जाएगा। जैसे कि आपको मालूम है, मैं रनिंग के ऊपर एक लेक्चर बनाऊँगा बहुत जल्दी में, कि कोई भी रनिंग स्टाफ अगर रनिंग के अलावा अदर देन रनिंग ड्यूटीज करता है, डीआर इंक्वायरी करता है, यूनियन मीटिंग अटेंड करता है, ब्लड डोनेशन जाता है, जो भी काफ़ी सारी चीज़ें हैं जहाँ वो अदर देन रनिंग ड्यूटी करता है, तो उसको एल के मिलता है one sixty kilometre, one sixty kilometre per day के हिसाब से। लेकिन इसमें अगर सेकंड पार्ट कहा गया है कि if running, running staff under suspension when required to attend departmental inquiry law court may be granted traveling allowance as for that railway servant as envisaged under rule, जो भी हमारा आर वन इसमें उस जमाने के जो नियम था। तो ट्रैवलिंग अलाउंस देने की बात की है। ट्रैवलिंग अलाउंस में जो भी Allowances मिलते हैं जो हमारे नॉर्मल कर्मचारी को दिए जाते हैं, तो ये एक ही मात्र सर्कुलर है रेलवे बोर्ड का जो 1984 में दिया। इसके अलावा मेरे जानकारी में तो शायद नहीं है कि दूसरा कोई सर्कुलर है। और यही एक कंडीशन है कि जिसमें उनको ट्रैवलिंग अलाउंस देने की बात की है सस्पेंशन के अंदर। तो सस्पेंशन के अंदर थोड़ा सा मैं टाइम लूँगा इसके अंदर। क्या होता है, पहले तो सेकंड पार्ट में पढ़ लूँ पहले जरा सा। एक तो उन्होंने कहा है कि आपको जो सस्पेंशन में आप कोर्ट इंक्वायरी या डीआर इंक्वायरी अटेंड करते हैं तो आपको ट्रैवलिंग अलाउंस मिलेगा। सस्पेंशन इसके अलावा और क्या मिलेगा? तो जैसे आपको मालूम है, मालूम होगा जो रनिंग स्टाफ है स्पेशली उनको थर्टी परसेंट पे भी मिलता है उसमें, जब ड्यूरिंग सस्पेंशन मान लीजिए कोई कर्मचारी है वो सस्पेंशन में है, तो मान लीजिए उसका बेसिक एक लाख रुपए है रनिंग स्टाफ का, तो उसको तीस हजार रुपये जो उसका पे लेन थर्टी परसेंट उस महीने का है, पूरा महीने सस्पेंड रहा तो एक लाख के ऊपर तीस हजार। डीए और बाकी Allowances तो आपको मालूम है एक लाख तीस हजार के ऊपर ही आता है, लेकिन पे उसको एक लाख दी जाती है। तो जब during suspension he will get the pay on the basis of pay plus thirty percent pay element, तो एक लाख तीस हजार के ऊपर मिलेगा उसको। वो किस बेस में मिलेगा वो बता दूँ। In case running staff 30% of basic pay representing the pay element in running staff allowance may be included for calculating the subsistence allowance payable during the period of suspension. ये थोड़ा इसको थोड़ा समझने की कोशिश की है, मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि कोई भी running staff other than running duty करता है और हेडक्वार्टर में करता है तो उसको थर्टी परसेंट पे एलिमेंट दिया जाता है, ठीक है। और other than running duty beyond बाहर हेडक्वार्टर बाहर करता है तो 160 किलोमीटर हम उसको एल के देते हैं, यानी हेडक्वार्टर में काम करेगा तो भी एल के मिलेगा थर्टी परसेंट और हेडक्वार्टर के बाहर काम करेगा तो 160 किलोमीटर मिलेगा एल के ग्रुप। तो हेडक्वार्टर में जो काम कर रहा है वो थर्टी परसेंट मिल रहा है, लेकिन ये जो है इसको दिया जा रहा है सस्पेंशन, वो एल के नहीं है, ये लीव सैलरी है जो भी थर्टी परसेंट होता है। तो ये जरा समझिए कि ऐसा नहीं कि थर्टी परसेंट है तो हम तुक्का मार दें सब एल के मिल रहा है, क्या मिल रहा है, क्यों मिल रहा है, ये समझना बहुत जरूरी है। तो रनिंग स्टाफ को during suspension he will not get ALK, he will get the leave salary on the basis of pay element thirty percent. ये लीव सैलरी मिलता है और लीव सैलरी मैंने बता दिया इनको, they will get the leave salary equivalent to leave HLAP. What they will get leave during the HLAP, they will get the same amount in while they are under suspension. तो ये हमारे कुछ नियम है, वो जानना जरूरी है। तो, तो रनिंग स्टाफ को मैं क्लियर कर दूं, सस्पेंशन के अंदर एल के नहीं मिलता। मुझे लगता है अभी कई लोगों को ऐसा गलतफहमी है कि वो थर्टी परसेंट मिलता है, वो एल के, वो लीव सैलरी मिलता है, एल के अलग चीज़ है, एल के नहीं मिलता है। और अगर वो डी आर इंक्वायरी अटेंड करते हैं अंडर सस्पेंशन में तो उनको वो जो है एल के नहीं मिलेगा, उनको मिलेगा डेली अलाउंस अगर बियॉन्ड किलोमीटर जा रहे हैं। और अगर हेडक्वार्टर में काम कर रहे हैं तो कुछ है ही नहीं, कुछ नहीं मिलेगा उनको अंडर सस्पेंशन में, सिर्फ जो थर्टी परसेंट है लीव सैलरी वही मिलेगा, एल के नहीं मिलेगा उसमें इस नियम के अनुसार। तो ये मैंने उसमें काफ़ी विस्तृत चर्चा कर दी, मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये समझ में आया होगा। अब हम चलते हैं अगले क्वेश्चन में। तो इसमें ए हमारा सही हो जाएगा। जनरली मेरे ख्याल से बहुत कम लोगों की चीज़ मालूम होगी, मैं उम्मीद करता हूँ अब आपको समझ में आ गया होगा, नहीं तो दोबारा रिपीट करके देख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है seventy one, time limit within which lump sum compensation under W C is payable. ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, मैंने इसमें भी काफी रिसर्च किया अभी आपको पेपर बनाने से पहले। लोगों को ऐसा मेरा व्यू है, मैं पहले से क्लियर कर दूं, शायद मैं गलत हूं, अभी मैं बहुत ज़्यादा डिटेल में इसमें नहीं जा पाया, लेकिन मैंने थोड़ा सा जो मैं गया हूँ उसमें जो मुझे चीज़ समझ में आई है कि लोगों को ये लगता है कि कोई भी कर्मचारी है, आ, आ, उसकी डेथ होगी तो उसको पेमेंट जो है एक महीने में दे देना चाहिए, दो महीने में दे देना चाहिए, जैसे डेथ हुई या एक्सीडेंट हुआ जो भी। तो इसमें नियम जो बताया, नियम शायद मैं लेके आया हूँ आपका सेवेंटी वन, नियम में कहा है compensation to be paid when due and penalty for. तो इसमें लिखा हुआ है compensation under section four shall be paid as soon as is falls due. तीसरे में बताया हुआ है where an any employee is in default in paying the compensation falls under this act within one month from the date is falls due. मतलब इसमें जो वर्डिंग हम उसको पकड़ेंगे तो यहाँ ऐसा नहीं लिखा हुआ कि from the date of accident within one month देना है, ये from the death of within one month देना है। मेरा जो समझ है इसमें ये है कि अब ये अलग अलग इंटरप्रिटेशन अलग अलग लोग करें, इसमें और अभी डिस्कशन किया जाता है। फिलहाल जो मुझे अभी समझ में आया वो ये है कि आपको कंपनसेशन देना है जब ये ड्यू होता है उसके एक महीने के अंदर आपको देना है। तो इसमें डी ऑप्शन सही है, लेकिन मैं थोड़ा इंटरप्रिटेशन में डिस्कस करूँगा इसमें कि ड्यू कब होता है। इसके अलग अलग है इंटरप्रिटेशन होते हैं। कोई बोले कि नहीं जब मर गया उससे एक महीने में देना है, एक्सीडेंट से एक महीने में देना है। मेरा थोड़ा सा व्यू इसमें डिफरेंट आ रहा है। शायद मेरा मानना ये है कि ड्यू कब होगा, कोई भी कर्मचारी जो है अगर उसकी एक्सीडेंट से डेथ हो जाती है, एक्सीडेंट हो रहा है उसका, तो पहले ये असर्टन करना पड़ेगा कि जो उसके एक्सीडेंट हुआ है while on the course of duty हुआ कि नहीं। ऐसा तो नहीं कि कोई आदमी एक्सीडेंट हुआ दे दें उसको। पहले ये हम ऐसा इंश्योर करेंगे कि वो डेथ जो हुई है उसकी या इंजरी जो हुई है एक्सीडेंट से हुई है, accident during the performance of इसकी ऑफिशियल ड्यूटी हुई है। कई बार ऐसा लगता है कि कर्मचारी काम कर रहा है, वो बाहर से कोई आदमी इससे उसका झगड़ा हो और आके उसको मार दे, ठीक है, और हमको लगे वो ऑन ड्यूटी है, उसको लग गया, एक्सीडेंट हो गया। नहीं, हमारा कई मैंने केसेस देखे हैं, इसके कुछ पढ़े हैं जिसमें कोई कर्मचारी जो है आपसी झगड़े की वजह से कोई आउटसाइड आकर उसको मार के जा रहा है, तो उसको उसके लिए एम्प्लॉयर जो है लायबल नहीं होगा कंपनसेशन देने के लिए। तो उसका मतलब ये कि उसकी प्रीमिसेस में भी अगर ऑफिशियल प्रीमिसेस में भी अगर एक्सीडेंट हो रहा है तो जरूरी नहीं है कि उसमें आपका एम्प्लॉय की लायबिलिटी बने कंपनसेशन देने की। तो उसके लिए कंपनसेशन बनता है नहीं बनता उसकी पूरी इंक्वायरी करनी पड़ती है। तो इंक्वायरी के बाद अगर इस्टेब्लिश होता है और प्लस रेलवे में तो अप्रूवल भी लेना पड़ता है कंपनी अथॉरिटी का। तो मेरा तो ये मानना है, मेरा पर्सनल व्यू है कि जब किसी कर्मचारी की जो एक्सीडेंट हुआ और उस घटना के बाद जब वो इंक्वायरी होने के बाद कंपिटेंट अथॉरिटी का अप्रूवल आता है कि हाँ भाई ये इसकी जो थी इस्टेब्लिश होता है कि ये जो एक्सीडेंट हुआ during the course of duty while performing official duties हुआ, वहाँ से एक महीने में देना चाहिए। ये मेरा पर्सनल इंटरप्रिटेशन है, बाकी आप अपने रूल पढ़ के अपना इंटरप्रिटेशन कर सकते हैं। धन्यवाद। 72 है the services of an employee appointed on compassionate ground may be terminated if the family members, ward mother and other dependent brother sister are being neglected or not being maintained by him or the authority to terminate the service of such CG staff working in railway board. इस सवाल को भी मैंने ढूंढा, मुझे इसका जवाब रेलवे बोर्ड में जो काम कर रहे हैं उनके लिए कौन टर्मिनेट करेगा ये मुझे मिला नहीं, लेकिन मैं ज़्यादा तो जोनल रेलवे का एक नियम है जिसमें कि अगर जोनल रेलवे में सीजी के मामले में कंप्लेंट आती है अगर, नेगलेक्ट करने का और सही से पालन पोषण नहीं करने का तो फिर जीएम के पास जाता था। जनरल रेलवे के मामले में जो नियम है वो जीएम ही उसको टर्मिनेट करेंगे। रेलवे बोर्ड में जहाँ मैं लॉजिक लगा सकता हूँ कि चूँकि GM is the head of the zonal तो शायद हेड को ही पावर दिया है तो उस हिसाब से तो सीआरबी होना चाहिए क्योंकि he is also the head of railway board. बाकी आ, मुझे जानकारी नहीं है, आप देख लीजिए इसको, जब मुझे मालूम चलेगा मैं जवाब जरूर दूँगा। 73 who is the cadre controlling authority of legal department of Eastern Railway. जैसा कि मैंने बताया कि लीगल डिपार्टमेंट का जनरली वेस्टर्न रेलवे में डीजीएम लॉ के अंडर में काम डील होता है और ओवरऑल इनके हेड पहले वेस्टर्न रेलवे में शायद एसडीजीएम हुआ करते थे जब मैं करीब 2012 में बिजनेस में था। अभी मुझे जो जानकारी मिली है कि अभी डायरेक्टली एजीएम के अंडर में आ रहा है वेस्टर्न रेलवे में। तो ये हर रेलवे के अलग अलग कंट्रोलिंग अथॉरिटी होते हैं। तो ये क्वेश्चन मेरे ख्याल से नहीं पूछना चाहिए क्योंकि ओवरऑल इंडियन रेलवे में इसका जवाब आना मुश्किल है, हर रेलवे में अलग अलग नॉमिनेट किए हुए हैं। तो इसमें जो ईस्टर्न रेलवे का तो मुझे जानकारी नहीं, मैं वेस्टर्न की बता सकता हूँ कि वेस्टर्न में अभी करंट में एजीएम के पास है। What is the medical standard of post of junior engineer PVA for recruitment through RRB? तो जूनियर इंजीनियर पीवीए का क्या है मेडिकल स्टैंडर्ड। उसके बाद अगला क्वेश्चन है what is the medical standard of depot material superintendent तो आरआरबी, इसका मैंने निकाला था 74 में आपको दे देता हूँ। ये कुछ मैंने नेट से निकाला था जिसके हिसाब से जेई पीवीए जो है उसका ए थ्री है, JE bridge A three, JE civil drawing जो है इंजीनियरिंग में एस्टिमेटेड ड्राइंग का इनका सी वन होता है, ये क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। और पीवे जो है ए थ्री मैंने बता चुका हूँ। वर्क्स में सी वन आता है और जे डिजाइन सिविल जो है उसका बी टू, अलग अलग बता रखे हैं इसके अंदर। और हम इसमें नीचे डीएमएस में भी आएँगे हमारे इसमें डीएमएस का सी वन होता है, स्टोर में जो डीएमएस होते हैं डिपो मटेरियल सुपरिटेंडेंट जो होते हैं उनका सी वन है। तो ये क्वेश्चन जो मैं बता दूं आपके, इंजीनियरिंग पीवे जो है उनका ए थ्री और डीएमएस के लिए जो है सी वन इसमें आंसर आ जाएगा डी। अगला question, the relaxation in upper age limit in case of ex serviceman UR candidate who have put in more than six month service after attestation of for recruitment for the post of junior engineer works through RRB is under. इसके लिए जो नियम है उसको भी मैंने निकाला था 76, ये मैंने एक नेट से निकाला है, उसके हिसाब से ex serviceman who put in more than six month of service after attestation, इसमें बताया हुआ है यूआर कैंडिडेट के लिए अलग अलग कैंडिडेट है। यूआर के लिए thirty three years plus years of service render in defence plus three years, OBC के लिए sixty thirty six years plus years of render service in defence, ये कॉमन आ रहा है सभी में, और प्लस थ्री ईयर्स ये तीनों कॉमन है। बस यहाँ यूआर के लिए थर्टी थ्री, ओबीसी के लिए थर्टी सिक्स और एस सी के लिए थर्टी फाइव, अलग अलग के लिए अलग अलग है। ये मैं अपलोड कर दूंगा, आप देख सकते हैं। हमारा जो क्वेश्चन था वो यूआर कैंडिडेट के लिए था, यूआर कैंडिडेट के लिए तो यूआर में थर्टी थ्री ईयर्स है plus number of years service in render defence plus three years, ये हमारा सी सही हो जाएगा इसमें।
77 का जो क्वेश्चन है, the definition of hearing impaired include, ये भी मैंने ढूंढा, मुझे नहीं मिला। मेरे को जो मिला डिफ इसमें 20 डीबी लिखा हुआ है, यहाँ 70 लिखा हुआ है। मैंने ढूंढा ये आंसर इसमें कहीं भी मेरा मैच नहीं हुआ, तो इसलिए अभी फिलहाल इसको मैं नहीं कर रहा हूँ। आगे चलते हैं हम। 78, as per RB 139 by 2018 is the competent authority to allow request transfer non gazetted on out of turn. तो ये जो हमारा आरबी नंबर 139 18 आप नेट में सर्च कर सकते हैं, इसके हिसाब से आउट ऑफ टर्न किसी भी कर्मचारी का करना है ऑन रिक्वेस्ट ट्रांसफर, तो जीएम को पावर डेलीगेट किए गए हैं। बता दूं इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लेते हुए। उसके बाद अगला क्वेश्चन है 79, the maximum wage calculation ceiling of payment. PLB के अंदर जो लिमिट थी पहले उसको 3500 थी, बाद में वो एनहांस कर दी 7000 रुपये। ये कब से किया, तो इसका जो आंसर है वन फोर फोर्टीन से ये हुआ। पहले आपको याद हो पहले 15-16 में था, फिर वापस इसको बैक किया, एक साल पीछे से गया, जिसका एरियर्स भी मिला था हमारे को। तो ये हमारा एक चार वन फोर फोर्टीन इसका सही आंसर होगा, जब सीलिंग लिमिट बढ़ने की क्या सीलिंग है। अच्छा क्वेश्चन है ये भी। RB number 131 by 2007 deals with the following cases. जो 131 बाई 2007 है ये आप देखेंगे नेट से डाउनलोड करेंगे तो ये इंटर रेलवे म्यूचुअल ट्रांसफर के बारे में इसमें बताया गया हुआ है। बी आंसर सही है इसका। The Railway Board have recently clarified that process of issuing reminders to candidate who do not turn up following issue of the offer of appointment may be completed within time limit. इसमें कहा गया कि कोई भी जो हमारे ऑफर Appointment भेजते हैं कैंडिडेट्स को आरआरबी में Selection के बाद जब उनका फाइनल Selection हो जाता है तो हम डिवीजन को अलॉट होता है आपको कैंडिडेट्स, फिर डिवीजन जो है प्री रिक्रूटमेंट फॉर्मेलिटीज जो है प्री Appointment फॉर्मेलिटीज जो है स्टार्ट करती है। सबसे पहले ऑफर Appointment भेजते हैं। इसमें कहा गया है कि भाई कितना टाइम लिमिट में प्रोसेस कंप्लीट हो जाता है। उसमें डिटेल्स गाइडलाइन 189 बाई 2019 बताया हुआ है। 81, हम जरा मैं खोल के मैं बता देता हूँ आपको 81 के बाद इसमें ये, ये हमारा सर्कुलर है रेलवे बोर्ड का 189 बाई 2000। इसमें कहा गया है पैरा 1 में जो इसमें क्वेश्चन पूछा गया, an offer of appointment should clearly specify the period which shall not be normally exceed 1 और 2 months, after which the offer would lapse automatically if the candidate did not join within the specified. तो हमारा क्वेश्चन जो था, हमारा क्वेश्चन में ये पूछा था गया है कि, अ, पैरा 1 बताया हुआ, तो पैरा 1 में 1 और 2 मंथ्स मतलब मैक्सिमम 2 मंथ पहुँचते हैं, इसमें बी सही होगा। मैं जरा बाकी पैरा भी आपको बता दूं जो काम किया है। इसमें जो पहला पैरा में ये कहा गया है कि जो ऑफर Appointment में कैंडिडेट को हम बोलेंगे कि 1-2 महीने में आ जाए, नहीं तो ये जो ऑफर ऑटोमेटिक लैप्स हो जाएगा। उसके बाद नंबर 2 भी कई बार पूछ सकते हैं क्वेश्चन कि if however within the specified a request is received from the candidate for extension of time, हमने जो ऑफर ऑफ पेमेंट इसको भेजा है उसमें हमने लिखा कि आपको एक दो महीने में ज्वाइन करना है, नहीं तो आपका कैंडिडेचर लैप्स हो जाएगा। तो वो अगर कैंडिडेट सामने से रिक्वेस्ट करता है एक्सटेंशन के लिए, तो इसमें लिखा हुआ है कि it may be considered but extension beyond three month should not be granted. तो आपको जो एक्सटेंशन देना है मैक्सिमम थ्री मंथ्स देना है, उसके बाद नहीं देना है। फिर आगे एक बात और कहिए कि and it may be granted only as an exception exceptions where fact and circumstance so warrant in any case up to maximum six months from the date of issue of original offer or appointment. तो नॉर्मल कंडीशन में हम अगर लगता है जेन्युइननेस है तीन महीने और लेकिन मैक्सिमम टाइम दिया हुआ है इसमें सिक्स मंथ दिया हुआ है। उसके बाद an offer of appointment would lapse automatically after the expire of six month from the date of issue of original offer. ये तो आपको अगर ये क्वेश्चन भी पूछा सकता है कि ऑफर ऑफ पेमेंट जो दिया जाता है किसी को भी, तो maximum time in any circumstances कितना मिलेगा, तो वो छह महीना है। और नॉर्मली कैंडिडेट जो रिक्वेस्ट करता है उसमें कितना है, तो वो तीन महीना हम दे सकते हैं मैक्सिमम। तो ये अलग अलग कंडीशंस हैं इसमें, मैंने आपको बता दूँ। इसमें जो आंसर है नॉर्मल बात की थी, ये पैरा वन की बात की, तो पैरा वन में एक या दो महीने लिखा हुआ है, तो हम इसमें दो महीने पकड़ सकते हैं। 82 है the guidelines on action of anonymous pseudonymous complaint issued by Central Vigilance Commission are. पहला है no action would be taken, such complaint should be filed, taking cognizance of such complaints, forwarding such complaints to concerned ministry department for action, none of this. Vigilance में चूंकि मैंने विजिलेंस में काम किया इसलिए मैं थोड़ा सा इसमें प्रकाश डाल सकता हूँ। विजिलेंस में कंप्लेंट जो आती है वो तीन तरह की कंप्लेंट आती है। पहली नॉर्मल कंप्लेंट होती है, कर्मचारी कोई भी कंप्लेंट करता है, नियम बता दो उसमें कि कोई भी कर्मचारी को अगर कंप्लेंट करनी है, करप्शन है या कोई भी कुछ गलत हो रहा है, उसको अपना नाम एड्रेस प्रॉपर देख के ही कंप्लेंट करनी पड़ती है, क्योंकि विजिलेंस से वो वेरीफाई होता है। जैसे आप कंप्लेंट करेंगे, विजिलेंस वेरिफिकेशन लेटर आपको भेजेगा आपके घर पे, आपसे कंफर्म कराएगा कि क्या ये आपने एप्लीकेशन, ये जो कंप्लेंट दिया है आपने दिया है। साथ में ये भी पूछता है कि आपको जरूरत पड़ने पर क्या एडिशनल डॉक्यूमेंट और कोई और भी कंप्लेंट और कोई सपोर्ट डॉक्यूमेंट है कि आप देंगे, वो सब करके कॉरेस्पॉन्डेंस करता है, कंफर्मेशन आपसे लेता है और कंफर्मेशन होने के बाद ही आके उस पर कार्रवाई होती है। सेकंड इश्यू होता है एनोनिमस कंप्लेंट। तो कोई बार कंप्लेंट ऐसी होती है जिसमें जो है कंप्लेनेंट जो है कंप्लेंट तो करता है लेकिन उसमें कुछ अपना डिटेल्स नहीं बताता, बिना नाम की कंप्लेंट जिसको बोलते हैं वो होता है। और एक तीसरी कंप्लेंट होती है जिसमें कर्मचारी जो है कंप्लेंट तो करता है कोई भी कर्मचारी या बाहर वाले आदमी, लेकिन उसमें नाम वो, चूंकि जैसे मैंने बताया है कि बिना नाम की कंप्लेंट में एक्शन नहीं होता तो कई लोग समझदारी दिखाते हैं, वो क्या करते हैं किसी दूसरे का फर्जी नाम या फर्जी एड्रेस डाल देते हैं। लेकिन जैसा कि मैंने बताया कि जितनी कंप्लेंट आती है उसका वेरिफिकेशन होता है, तो जो फर्जी नाम बिना, बिना नाम की कंप्लेंट में तो वेरिफिकेशन पॉसिबल ही नहीं है बिना नाम के एड्रेस के, वो सिंपल फाइल कर दी जाती है। और जो गलत नाम की कंप्लेंट होती है उसमें भी जो वेरिफिकेशन नहीं हो पाता तो उसको भी फाइल कर जाती है। तो हमारा जो विजिलेंस का जो प्रोविजन है ये सीवीसी की गाइडलाइंस है जिसके हिसाब से ए सही होता है, no action would be taken and such complaint should be filed, ये आपका ए सही हो जाएगा। 83, how many pay bands have been proposed by 6 CPC instead of several scales, that is S1 to S33 introduced by the fifth Pay Commission.
तो आपको जैसे मालूम है फिफ्थ पे कमीशन में काफ़ी सारी स्केल्स हुआ करता था एस वन से लेकर एस थर्टी थ्री तो सिक्स पे कमीशन में उसको कम करते हुए चार पेमेंट कर दिया था payment level one payment two three four total four payment कर दिए थे हमारे, इसमें बी सही हो जाएगा। Extend fee award are given extend fee service जो दिया जाता है वो मैं बता दूँ, सिर्फ़ ऑपरेटिंग और मैकेनिकल डिपार्टमेंट के driver motorman ASM SM pointsman cabin सिर्फ़ इन्हीं को दिया जाता है, इसके अलावा किसी को नहीं दिया जाता तो इसमें बी सही हो जाएगा हमारा। 85 है what is the number of member from official side and staff side in JCM at national level ये जरा मैं बता दूँ, इसमें क्वेश्चन जब पढ़ेंगे, आप एग्ज़ाम में देंगे क्वेश्चन तो हमारे को एक ही शब्द पढ़ना पड़ेगा। एक तो ये बनेगा what is the number of member staff side JCM में कितने नंबर होना चाहिए और लेवल पूछा है नेशनल लेवल तो आपको ये लेवल भी देखना है। इसके अंदर मैं आपको दिखा देता हूँ जरा एट्टी फाइव ये हमारा है composition of joint council Composition of various joint council at as follows. So official side, staff side, national council में ऑफिशियल साइड 25 होते हैं, स्टाफ साइड 60 होते हैं। डिपार्टमेंटल काउंसिल में 10 होते हैं और स्टाफ साइड में 20 से 30 होते हैं, ऑफ़िस काउंसिल 5 और 8। अभी क्वेश्चन हम देख रहे हैं वो नेशनल काउंसिल का है। हो सकता है इस बार जो एग्ज़ाम आए आगे कोई एग्ज़ाम है पार्शियली क्वेश्चन चेंज करके लास्ट में डिपार्टमेंटल काउंसिल कर दे और आप सोचेंगे हाँ सर ने बताया था अच्छा सा बताया था पच्चीस और साठ टिक मार के आ जाएँ। तो मैं आपको बता दूँ एग्ज़ाम में जब आप क्वेश्चन देखें आपको आता है तो थोड़ा टेंशन कीजिए, नहीं आता तो टेंशन की बात ही नहीं है, क्योंकि आता है तो ये नहीं कि जल्दी में हम गलत करते हैं। आता है तो फिर इंश्योर कर लीजिए कि जो मैं समझ रहा हूँ क्वेश्चन वही आंसर, क्वेश्चन जो समझ रहा हूँ वो सही में वही समझ है उसकी, तो पूरा पढ़िए आराम से, जल्दीबाजी मत कीजिए और हिंदी इंग्लिश दोनों में पढ़िए मेरे हिसाब से, और स्टार्टिंग से लेकर आखिर तक। मेरा सजेशन दूँगा कि जो क्वेश्चन पहले आपको आते हैं उसको फटाफट कर लीजिए और फिर जो क्वेश्चन नहीं आते उसमें आप टाइम लीजिए। क्वेश्चन भी बिल्कुल हंड्रेड परसेंट समझ में आना चाहिए। आगे पीछे देख लीजिए जहाँ ऑप्शन ज़्यादा हैं, जैसे जैसे में नेशनल काउंसिल, डिपार्टमेंटल काउंसिल, इस तरह के जो ऑप्शंस वाले क्वेश्चन आएँगे जहाँ संभावना है कि कुछ और भी उसमें, तो वो इंश्योर कर लीजिए कि किसके लिए पूछा है, उसके बाद आप आगे जाइए। तो इसमें जो बता दिया नेशनल काउंसिल, यहाँ पे देखिए लास्ट में नेशनल काउंसिल लेवल लिखा हुआ है, तो इसमें फिर आपको ये आपका सही हो जाएगा, official side up to twenty five members, staff side में सिक्सटी मेंबर्स, ठीक है। Up to what extent of pension of any employee may be commuted, pension कितना कम्यूट कर सकते हैं मैक्सिमम, तो ये चालीस परसेंट है। किसी जमाने में ए सही हुआ करता था वन थर्ड, अभी तो चालीस परसेंट हो गया है, तो ये हमारा सी सही हो जाएगा। Which is the date of introduction of NPS, बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, एक चार एक एक दो हजार चार से एनपीएस लागू हो गया था। Break in service of employee may be condoned by, break in service जो रेलवे में होती है किसी वजह से, उसको सिर्फ राष्ट्रपति ही इनको कंडोन कर सकते हैं।
Seven CPC was set up by central government. Seven CPC जैसे मैंने बताया था इसमें, तो ये सेवन सीपीसी 28 फरवरी 2014 को से लागू हुआ था। 89 का शायद मेरे ख्याल से इसमें हुआ नहीं, 89 नहीं बनाया मैंने, तो ये आप देख लीजिए नेट पे। सेवन पे कमीशन जो है सेटअप हुआ था 28 फरवरी 2014 को। और ये 90 में आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, हमारा जो Allowances का चल रहा था, what is the amount to be paid constant attendance allowance, जो 100% डिसेबिलिटी में जो लोग रिटायर हुए हैं उनको ही कांस्टेंट अटेंडेंस अलाउंस मिलता है। और उनका जो रेट था पहले 4500 हुआ करता था, सेवन पीसी से इसका 6750 पर मंथ हो गया है। तो ये जरा देख लीजिए, अभी मेरे ख्याल से दो तीन बार बता दिया आपको, बिल्कुल ईजी लगेगा अब एग्जाम में आया तो। लेकिन इसमें क्वेश्चन घुमाया जा सकता है। क्वेश्चन अटेंडेंस अलाउंस किसको मिलता है, तो 100% डिसेबिलिटी वाले को ही मिलेगा, या देख लीजिएगा वो चीज़ भी घुमा के क्वेश्चन पूछा सकता है। अगला क्वेश्चन है 91, the Indian Railway Catering and Tourism Corporation has recently launched Shri Ramayana Yatra by deluxe AC tourist, tourist train to promote religious tourism in the country. The AC tourist train on Ramayana circuit will cover the prominent sacred places associated with the life of Lord Rama. This special tourism train has been launched in the line with the government of Good Initi-, India initiative. तो ये जो ट्रेन चालू हुई है श्री रामायण यात्रा, जो राम जी को प्रमोट करने के लिए, उसके लिए उसका नाम एक रखा था, मैंने नेट पे सर्च किया तो उसका जो नाम है देखो अपना देश, ये है हमारा डी, इसमें ऑप्शन सही है। 92 APR for the year has to be completed through HRMS. HRMS में मेरे जानकारी के हिसाब से 21-22 से कंपलसरी कर दिया है, तो शायद इसका आंसर सी होना चाहिए। सॉरी, इसका मैं जरा चेक करना पड़ेगा मुझे, इसमें दोनों आंसर लग रहे हैं। इक्कीस बाईस, सॉरी बीस इक्कीस बी होना चाहिए कि बीस इक्कीस और इक्कीस बाईस अभी रिसेंटली खत्म हुआ है हमारा, तो बीस इक्कीस से स्टार्ट हुआ, बी सही होना चाहिए इसमें। मैं अभी तो ये कर देता हूँ, ये आप जरा अपने लेवल पे इंश्योर कर लीजिए इसको। A railway servant who is subscribing to, uh, SRPF non-contributory shall be compulsory exempted for making any subscription to the fund during last. कोई भी कर्मचारी है, नॉन कंट्रीब्यूटरी एसआरपीएफ मतलब होता है कि जो 1993 में गवर्न थे हम, हम लोग पुराने लोग जो हैं, उनके लिए एक नियम है, कईयों को पता हो नहीं हो तो जो पीएफ का पैसा कटता है from the date of initial Appointment से लेके जब पीएफ का नॉमिनेशन हो जाता है उसके बाद से रिटायरमेंट के 3 महीने पहले जो है, अभी नॉर्मली कोई भी किसी भी कर्मचारी जो 93 में गवर्न है उसके लिए पीएफ काटना मैंडेटरी, मतलब कंपलसरी पीएफ काटना ही काटना है। लेकिन उसी में एक नियम प्रोविजन है कि 3 महीने पहले रिटायरमेंट से 3 महीने पहले जो है सब्सक्रिप्शन कटना बंद हो जाएगा। इसमें नियम जो है सी है, इसमें एक जानकारी और दे दूँ, हमारे रेलवे में जो, अ, लोग 85 में भर्ती हुए, अभी लोग रिटायर होने लगभग 83 84, उस वक्त इतना सिस्टम नहीं था, अपडेशन टेक्नोलॉजी नहीं थी, तो अभी भी कई लोगों का डेट ऑफ बर्थ रेलवे में गई गलत चल रहा है। काफ़ी कोशिश की, काफ़ी इनिशिएटिव रेलवे बोर्ड ने किया है, रेलवे ने किया है डिवीजन लेवल पे, लेकिन इसके बावजूद भी अभी भी मैं कहना चाहूँगा कि कई लोगों का डेट ऑफ बर्थ गलत चल रहा है। तो अगर जो कर्मचारी मेरा वीडियो देख रहे हैं, जनरली तो ग्रुप डी स्टाफ ही होंगे, ग्रुप सी नहीं होंगे, तो आपका इवन ग्रुप सी में भी है, आपको होता कोई आइडिया ही नहीं है आपका जो पेमेंट गलत चल रहा है आपके सर्विस शीट में, रिकॉर्ड में, तो समस्या ना हो इसलिए अब देख लीजिए, जब जैसे रिटायरमेंट होता है आपका, रिटायरमेंट से तीन महीने पहले आपका पे स्लिप जरा चेक करेंगे तो आपका पीएफ कटना बंद हो जाता है। अगर पीएफ कटना आपका बंद नहीं हुआ, क्योंकि मेरे ख्याल से प्रोग्राम में अपने आप ऑटोमेटिक डाला हुआ है, मैनुअली नहीं, मैनुअली इसमें इंसान से भूल हो जाती है, तो ये प्रोग्राम डाला हुआ है क्रिस ने, जैसे ही तीन महीने पहले आपका बंद हो जाता है, लेकिन आपका नहीं बंद हुआ तो थोड़ा देख लीजिए कि आपका डेट ऑफ बर्थ कहीं ऐसा तो नहीं कुछ गलत है, बाद में आपको नौकरी आप करते जाएँ करते जाएँ, लेकिन सैलरी जो रेलवे बोर्ड की पॉलिसी है, सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन है कि आपका जिस टाइम सिक्सटी ईयर्स हो गया हमारे सर्विस रिकॉर्ड के हिसाब से, उसका आई पास में नहीं हो, लोगों को जानकारी नहीं हो, लेकिन सर्विस रिकॉर्ड में सिक्सटी ईयर्स हो गया, तो उसके बाद आपने एक महीना काम किया और छः महीना काम किया, आपको एक रुपया भी सैलरी और कोई अलाउंस नहीं मिलेगा, सारा रिकवरी हो जाएगा। तो आप जरा इंश्योर कर लें कि जैसे ही आप रिटायरमेंट से तीन महीने पहले आपका पीएफ बंद हो जाना चाहिए। आगे है हमारा क्वेश्चन, अगला question 94, the amount of voluntary subscription by railway servant may be announce during the financial. Question पूछा गया है कि जैसे आपको मालूम होगा कि जैसे पीएफ करता है तो पीएफ में हम कम ज़्यादा कर सकते हैं अमाउंट, जिसमें नियम ये है कि आप अनाउंस दो बार करा सकते हैं एक साल में, और कम कराना तो एक बार हम करा सकते हैं कम, तो ये इसमें भी सही हो जाएगा। इसमें 95 है invalid pension for to is awarded to a employee on retirement from the public service. Invalid pension उसी को मिलता है जो इनवैलिड हो जाता है, इसमें मेरे हिसाब से ए सही होना चाहिए, वाइल बाय बॉडीली और mentally infirmity while during the course of, अगर आप वाइल इन सर्विस आप फिट नहीं है फिजिकली या मेंटली तो आप रिटायरमेंट मिल सकता है। बाकी और क्वेश्चन इसमें या फिर डी हो सकता है इसमें, आ, क्योंकि एक्सीडेंट नहीं हुआ है तो इसमें वैसे तो ए लग रहा है मेरे को, इसको जरा एग्जामिन करने की देर है। 96 में बताया हुआ है, क्वेश्चन पूछा है कि as per seven CPC the highest pay in government is, जो वन वन सिक्सटीन से हाईएस्ट जो पे है वो हमारी है एक लाख दो लाख पचास हजार रुपया। 97 as a result of restructuring of trackman of Indian Railway the revised distribution of post of trackman to, इसमें मैंने यहाँ से आगे से यहाँ बाईस लिखा था, इसको मैंने बीस कर दिया है क्योंकि आंसर सेट नहीं हो रहा है, या फिर जिस टाइम क्वेश्चन बनाया था उस टाइम शायद बारह था, बीस सही था, लेकिन अभी रिसेंटली जो लेटेस्ट रूल में बात करूँगा, चूँकि 97 अभी निकला है अभी, इसका भी रूल मैं बता दूँ मैंने निकाला है आपका।
ये रेलवे बोर्ड ने 2019 से जो परसेंटेज रिवाइज किए हैं ट्रैक मेंटेनर के, उसके हिसाब से लेवल टू में जो है 12 परसेंट हुआ करता था 20 है। ऑप्शन में चूँकि 20 नहीं है, छः, बारह, बाईस और पच्चीस है, तो मेरे ख्याल से जब क्वेश्चन बना होगा तब पेपर सेटर ने ये देखा होगा बारह, उसके हिसाब से बारह डाला है। लेकिन अब चूँकि बीस हो गया है तो मैं अभी इसमें बीस किया है और आप लोग जो है इस लेटर के हिसाब से आप जो है आप ज़रा देख लीजिए परसेंटेज। ये क्वेश्चन पूछा जाता है, काफ़ी ये इशू रहा डिवीजन लेवल पे। तो ट्रैक मेंटेनर के जो परसेंटेज हैं दस, बीस, बीस और पचास हैं। अगला क्वेश्चन है, one of the criteria for physical efficiency test regarding recruitment of female candidate in level one of seven. इसमें भी बता दूं, फीमेल पूछा है, जल्दीबाजी में मेल करके मेल का आंसर मत कीजिए, क्वेश्चन को पूरा पढ़िएगा। फीमेल के लिए लेवल वन में क्या है फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट की क्राइटेरिया, इसमें भी मैं आपको जरा बता दूं, जो पॉलिसी है हमारी 98, ये हमारा है 2018 का सर्कुलर। इसमें जो बताया है ये फीमेल के लिए should be able to run for distance hundred one thousand metres in five minutes and forty second in one chance. और मेल के लिए लिखा हुआ है एक हज़ार मीटर है, चार मिनट में जाना है, four minute and fifteen second, और यहाँ है five minute and forty second, ये बताया हुआ है। और वेट उठाने का बताया हुआ है should be able to lift carry twenty K G weight for a distance of hundred metres and in two minutes in one chance. यानी ट्वेंटी के जी उठाना है, हंड्रेड मीटर दौड़ना है, हंड्रेड मीटर तो दोनों में कॉमन है, या ट्वेंटी के जी को टू मिनट्स में ले जाना है हंड्रेड मीटर्स, या मेल के लिए थर्टी फाइव के जी को टू मीटर्स, या हंड्रेड मीटर्स और टू मिनट्स तो सेम है। फीमेल के लिए ट्वेंटी के जी है, मेल के लिए थर्टी फाइव के जी, और यहाँ वन थाउजेंड मीटर कॉमन है, लेकिन टाइम जो है पाँच मिनट चालीस सेकेंड और यहाँ चार मिनट पंद्रह सेकेंड। इसमें जो हमारे क्वेश्चन में जो पहला दिया हुआ फोर मिनट फिफ्टी सेकेंड, ये मेल के लिए है, फीमेल के लिए ये आ गया, बाकी ये सी डी तो पूरा गलत ही है आपका, ठीक है ना। 99 क्वेश्चन है, the central training institute for training of Indian railway service of engineer IRSC professional, इस ग्रुप पे इस कहाँ सिचुएशन है, ये क्वेश्चन पूछा गया है। मैं आंसर दिखा के बताऊंगा, ज़्यादा आपको अच्छा लगेगा समझने में। ये हमारा है ट्रेनिंग सेंटर्स बताया हुआ है प्रोबेशन में। आईआरएससी का है पुणे, इरिसन नाम है इसका, पुणे में है। आईआरएसएमई का जमालपुर में है। आईआरएसएससी का इरिसन, इरिसन सर पुणे में, I R I S I R I double E N ये नासिक में है। इरिसेट सिकंदराबाद में है, सिग्नल ट्रेनिंग का जो होता है हमारा। स्टोर जो I R S S है और I R T S, तो I R S S जो है बड़ौदा, अभी नायर कर दिया इसको, पहले स्टाफ कॉलेज नाम हुआ करता था। तो I R S S, I R A S और I R P S ये सर्विसें नायर में होती है। ये ट्रांसपोर्टेशन जो मैनेजमेंट है ये लखनऊ में है और आर पी एफ का जो है लखनऊ में। ये सब हेडक्वार्टर आप पढ़ लीजिए, ये मैं एनक्लोज कर रहा हूँ, बाकी डिटेल्स भी हैं, आप चाहे तो इसको पढ़ सकते हैं, मैं एनक्लोज कर रहा हूँ उसमें।
तो इसमें जो हमारा आंसर हो जाएगा वो इरिसन पुणे हो जाएगा, ए आ जाएगा। हंड्रेड क्वेश्चन लास्ट है। In the line of present government mantra the minimum governance and minimum governance the railway board has recently been recognized before the recognize the railway board was composition. इसमें रेलवे बोर्ड में जो मेंबर पहले हुआ, अभी तो रेलवे बोर्ड में मेंबर्स चेंज कर दिए हैं, कम कर दिए, लेकिन पहले जो रेलवे बोर्ड में मेंबर हुआ करता था, जो मेरी जानकारी में था, सीआरबी, फाइनेंस कमिश्नर और पाँच मेंबर हुआ करते थे टोटल। वो जो यहाँ ऑप्शन मुझे दिख नहीं रहा है, तो इन्होंने शायद फाइनेंस कमिश्नर मेंबर को काउंट करके शायद छः कर दिया है, तो ये मेरे हिसाब से सी होना चाहिए, चेयरमैन एंड सिक्स मेंबर्स। अभी हमारे सौ क्वेश्चन हो गए, लेकिन कुछ एक क्वेश्चन हिंदी के मैं सोच रहा हूँ फटाफट इसको भी कर लें, शायद कुछ काम आ जाए आपके। तो उसको मैं स्पीड भी कर रहा हूँ कि हंड्रेड एक सौ एक में how many language of our country have been recognized as national language in eighth schedule of the constitution. आठवीं अनुसूची में हमारी टोटल कितनी रिकॉग्नाइज जो लैंग्वेज है वो है बाईस। ये क्वेश्चन मेरे ख्याल से अब तक सबको मालूम होगा, सिंपल क्वेश्चन है। एक सौ दो में बताया which is the only foreign language recognize one of the national language in eighth schedule. तो आठवीं सूची में जो बाईस जो हमारे पास जो लैंग्वेज है उसमें से एकमात्र जो हमारी जो फॉरेन लैंग्वेज है, विदेशी भाषा कौन सी है, तो उसमें नेपाली है। एक सौ तीन which is the only union territory in region B. Union territory B में कौन सी आती है? चारों में से चंडीगढ़ आता है, ए सही है इसमें। How many sections are there in official language act 1963 में कितने सेक्शंस हैं? तो टोटल नाइन है इसमें। In which article of constitution Indian constitution Hindi has been mention in official language. Bharat के संविधान के किस आर्टिकल में हिंदी को ऑफिशियल लैंग्वेज माना गया है? तो सेक्शन थ्री फोर थ्री वन आएगा। एक सौ छः in which year official language rules pass हुआ? देखिए ऑफिशियल लैंग्वेज एक्ट एक होता है और एक रूल होता है। एक्ट 1963 में आया, रूल 76 में आया था। ये बता दो सिंपल क्वेश्चन है 76 जिसमें क ख ग क्षेत्र जो बताया हुआ है वो रूल है, वो 76 में आया था। In which year official language act 1963 pass, कब पास हुआ था? तो ये दस पाँच सिक्सटी थ्री को पास हुआ था। In which year official language 1960 76 amended, amendment जो था हमारा रूल 1960 रूल्स का कब हुआ था? 1987 में इसमें ऑप्शन के हिसाब से आता है। What is the percentage of work prescribed for to be executed in Hindi in central government officials region in situation situated in region C में जो हमारा परसेंटेज है हिंदी में काम करने का वो है पचपन परसेंट। लास्ट क्वेश्चन है who is the chairperson of railway Sahakar Samiti? तो इसके आंसर होंगे रेल मिनिस्टर। तो मैं उम्मीद करता हूँ ये हिंदी का तो मैंने आ, मुझे कई बार लोगों ने कहा कि आप सर हिंदी में भी लेक्चर लो, तो मैं बता दूँ मैं लेक्चर लेने से पहले पूरी इसको स्टडी करता हूँ तो आपको आपको सही से सही जवाब दी जाऊँ जहाँ तक हो सके, जो गलत जवाब मिल जाए। तो हिंदी पे मैंने अभी स्टडी स्टार्ट नहीं की, इसलिए मैंने कैजुअली मैंने बता दिया, आप हिंदी में इंश्योर कर लें, लगभग तो आंसर सही है। होप నేను అనుకుంటాను నా ఇది క్వశ్చన్ సాల్వ్ చేయడం ఇది మీకు బాగా నచ్చింది. మీరు ప్లీజ్ కమెంట్ చేయండి. నాకు ఈ క్వశ్చన్ సాల్వ్ చేసాను ఎలా ఉంది, ఫుల్ నాకు చాప్టర్ అయిపోయింది. ये मैंने एक नया टॉपिक इस बार लिया है कि Question paper Solved क्या है, तो मेरा सॉल्व करने का तरीका कैसा लगा। आज ये क्वेश्चन पेपर पूरा सॉल्व हो गया, कृपया बताएं कि आगे भी इस तरह सॉल्व करने चाहिए मुझे या मुझे अपने क्वेश्चन बनाने चाहिए, वही मैं सॉल्व करूं। तो प्लीज़ इस पर ज़रूर कमेंट करें अपने कमेंट्स। और जैसे मैंने बताया कि क्वेश्चन आंसर गलत हो सकते हैं, कई लोग कमेंट्स में अगर मेरे क्वेश्चन में डाउट है तो बोलते हैं सर चेक कर लीजिए, इसका शायद आंसर सही ये है। और कई बार मैं बता दूं, एस्टेब्लिशमेंट में कोई भी व्यक्ति हंड्रेड परसेंट सही नहीं हो सकता, मैं भी नहीं हो सकता। तो हो सकता है स्पीड में हम देखते हैं या कोई लेटर हमारा और साइड रह गया, तो अगर मेरे क्वेश्चन किसी से लगते हैं सब गलत है तो आप जरूर मुझे बताइए, मैं अगली बार उसको ठीक कर दूंगा। तो होप ये मेरा वीडियो भी आपको पसंद आया है। सबको शुभकामनाएं एग्जाम के लिए, अच्छे से एग्जाम पास करें। एग्जाम देने से पहले क्वेश्चन को प्लीज़ अच्छे से समझें, फिर आंसर कीजिए। दो घंटे तो ज़्यादा होता है। तो अंदर की नमस्कार, बाय, थैंक यू.